हेलो बच्चों।
हेलो एवरीवन, बेटा स्टार्ट कर रहे हैं हम लोग second lecture respiration in plant में, और हमने ऑलरेडी जो पढ़ लिया है वो है ग्लाइकोलिसिस। लास्ट क्लास में मैंने आपसे एक क्वेश्चन पूछा था, उस क्वेश्चन का आंसर दूंगा आपको। और इस लेक्चर में एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसे हम इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन कहते हैं उसको मैं आपको समझाऊंगा। बहुत सारी और डिटेल है जिसके थ्रू आपको एनसीईआरटी की बेसिक बातें समझाई जाएंगी, क्योंकि बच्चे हम ये मानते हैं बेटा कि एनसीईआरटी को समझना बहुत ज़रूरी है। हम बार-बार ये कहते हैं कि नीट का पेपर, बोर्ड का पेपर, सब कुछ एनसीईआरटी से आता है, तो फिर हम एनसीईआरटी पढ़ क्यों नहीं रहे? ठीक है, तो पढ़ते हैं बेटा, आज स्टार्ट करते हैं उन चीज़ों को फिर से जो आपके बेसिक को बिल्डअप करेगी। पहले उस सवाल का आंसर लेते हैं जो मैंने लास्ट टाइम आपसे डिस्कस किया था। मैंने बेटा आपसे लास्ट टाइम पूछा था कि ग्लाइकोलिसिस में हमारे पास, अ, कितने एटीपी बनते हैं, इस पे मैंने डिस्कशन करी थी। तो सबसे पहले मैंने ये बोला था बेटा आपको, सबसे पहले मैंने ये बोला था, आप अगर ध्यान रखिए, मैंने आपसे दो चीज पूछी थी। एक मैंने पूछा था आपसे एरोबिक ग्लाइकोलिसिस को लेकर और एक पूछा था आपसे एनारोबिक ग्लाइकोलिसिस को लेकर। याद करिए आप, सॉरी, एक सिंपल मैंने पूछा था ग्लाइकोलिसिस में कितनी एटीपी बनती है और दूसरा मैंने पूछा था एरोबिक ग्लाइकोलिसिस। ये दो चीजें मैंने आपसे पूछी थी। क्लियर? ये दो चीजें मैंने आपसे यहां पर पूछी थी, एक ग्लाइकोलिसिस और एक एरोबिक ग्लाइकोलिसिस, इसके बारे में हमने आपसे बात किया था। ठीक है, अब ध्यान से सुनो, अगर कभी क्वेश्चन आता है कि ग्लाइकोलिसिस में कितने बनेंगे तो आप काउंट करेंगे दो एटीपी। दो एटीपी कौन सी दो एटीपी? जैसे मान लीजिए यहां पर ये एटीपी ये है और एक स्टेप में है, ये दो एटीपी है, तो ये दो बार लिया था ना हमने, दो से मल्टीप्लाई किया था, चार थी और इसमें से दो माइनस कर दी थी। तो नॉर्मली जब भी क्वेश्चन आए आपको कि ये पूछा जाए कि ग्लाइकोलिसिस में कितनी एटीपी है, तो आप क्या करने वाले हैं, आप मार्क करेंगे दो एटीपी। और अगर आपसे ये पूछे एरोबिक ग्लाइकोलिसिस, एक्चुअल में एरोबिक ग्लाइकोलिसिस में वो क्या कहता है, वो चाहता है कि एनएडीएच की एटीपी भी आप काउंट करो। तो एनएडीएच में हमारे पास सिक्स एटीपी बनती है, और क्योंकि दो एनएडीएच है, आप हमेशा याद रखें एक एनएडीएच से हमारे पास तीन एटीपी बनती है, थ्री एटीपी, तो दो एनएडीएच है सिक्स एटीपी, और ये दो एटीपी ले लिए तो टोटल मेरे पास हो गई कितनी ग्लाइकोलिसिस से, एट एटीपी। तो अगर आपसे क्वेश्चन आए कि ग्लाइकोलिसिस में कितनी एटीपी बनेगा तो आप कहेंगे दो, अगर एरोबिक ग्लाइकोलिसिस लिखे तो एट, एनारोबिक लिखेगा तो भी आप दो मार्क करेंगे। क्लियर हो गया? क्यों ले रहे हैं? क्योंकि एरोबिक का मतलब वो ये बताना चाह रहा है कि माइटोकॉन्ड्रिया यूज होगा, और माइटोकॉन्ड्रिया में दो एनएडीएच जाकर कितने एटीपी बना देगा, सिक्स एटीपी। क्लियर? अब लास्ट लेक्चर को थोड़ा सा रिवाइज करते हैं, हमने क्या पढ़ा था। हमने लास्ट लेक्चर में ये पढ़ा था कि ग्लाइकोलिसिस जो है, एक बार देख लो बेटा फटाफट से, और हमेशा ये याद रखो कि हम क्या सीक्वेंस से जा रहे हैं। जो बच्चे फर्स्ट टाइम लेक्चर को देख रहे हैं वो हमारी फर्स्ट वीडियो भी देखिए एक बार बेटा, जिसमें हमने ग्लाइकोलिसिस पढ़ा था, क्योंकि लेक्चर्स को लिंक करके पढ़ना बहुत जरूरी है। तो हम लोग बात करते हैं।
ग्लूकोज, ग्लूकोज से glucose six phosphate, fructose six phosphate, fructose one six bis phosphate, फिर हमारे पास बना पीजीएल, फिर बना हमारे पास डाई हैप, ठीक। फिर हमने इसको ऐसे किया, डाई हैप से बनाया वन थ्री बीपीजी, देख लो बेटा, ठीक। फिर हमने क्या बनाया, थ्री पीजी, फिर टू पीजी, फिर पीईपी और फिर पाइरुवेट। बच्चे ये पूरा सीक्वेंस आपको आना चाहिए ना, ये सीक्वेंस आएगा मार्क्स में, आपको बोर्ड के एग्जाम में या स्कूल के एग्जाम में बढ़िया मार्क्स मिलेंगे। प्रॉपर सीक्वेंस याद रखो, दस रिएक्शन थे, आप याद करो। फर्स्ट स्टेप में एटीपी लगा था और हमारे पास थर्ड स्टेप में, फर्स्ट और थर्ड स्टेप में एटीपी लगा था। यहां मेरे पास एनएडीएच बना था और वो दो, क्योंकि यहां से साइकिल डबल चल रही है, साइकिल कह रहे हैं यहां से सीक्वेंस डबल चल रहा है। एक एटीपी यहां बना था जिसको मैं दो से मल्टीप्लाई कर रहा हूं और एक एटीपी यहां बना था जिसको मैं दो से मल्टीप्लाई कर रहा हूं। क्लियर है? ठीक है। तो ग्लाइकोलिसिस में क्या क्या याद रखना है? पहला, ग्लाइकोलिसिस की लोकेशन कहां थी? कहां थी? साइटोप्लाज्म। दूसरा, ये प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक दोनों तरह के सेल्स में होती है। ये प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक दोनों तरह के सेल्स में ये होती है ग्लाइकोलिसिस। ठीक है, क्लियर? ध्यान से सुने बेटा, ध्यान से सुने। और उसके बाद ये ग्लूकोज है, ग्लूकोज से glucose six phosphate, fructose six phosphate, fructose one six bis phosphate. ध्यान से सुने। तो हम ये देख रहे हैं बेटा, हम ये देख रहे हैं कि ग्लाइकोलिसिस जो है, ग्लाइकोलिसिस ध्यान से सुनेंगे, ग्लाइकोलिसिस पहला साइटोप्लाज्म में होगी, प्रोकैरियोट यूकैरियोट में होगी। हमारे पास first third tenth step irreversible है, बाकी स्टेप रिवर्सिबल होते हैं। इसमें ग्लूकोज की पार्शियल ऑक्सीडेशन होती है, मतलब जो बनता है मेरे पास CO2 नहीं बनता। ये हमने लास्ट लेक्चर में डिस्कस किया था। क्लियर है? और मेरे पास पाइरुवेट बन गया, फाइनल प्रोडक्ट पाइरुवेट है, कितने? दो मॉलिक्यूल। अब हम इसका आगे ऑक्सीडेशन पढ़ेंगे और टॉपिक का नाम रहेगा फेट ऑफ पाइरुवेट। क्या नाम रहने वाला है? फेट। फेट का मतलब है किस्मत क्या होगा, है ना। फेट का मतलब है किस्मत, नहीं पढ़ोगे तो आपका भी कुछ नहीं होने वाला। ठीक है, तो फेट डिपेंड करता है कि क्या हम किस तरह का क्या कंडीशंस है। जैसे आपका भी फेट इस बात पे डिपेंड करेगा कि पढ़ाई को लेके आपकी क्या कंडीशन है, इस बात पे जरूर डिपेंड करेगा। तो फेट ऑफ पाइरुवेट हम लोग बात करने वाले हैं। क्लियर? फेट ऑफ पाइरुवेट हम लोग बात करेंगे, ध्यान से सुने, बहुत इंपॉर्टेंट। सबसे पहले आप देखिए बेटा, ये कहां हुआ है। हम ये लिख रहे हैं ग्लूकोज जो था, ध्यान से समझे, हमारे पास ग्लूकोज जो था, ग्लूकोज का हमने 10 स्टेप का प्रोसेस किया और मैंने पाइरुवेट बनाया।
ग्लूकोज से मैंने तीन कार्बन का पाइरुवेट बनाया, सिक्स कार्बन से दस स्टेप का एक प्रोसेस किया, जिससे मैंने ग्लूकोज से क्या बना दिया, पाइरुवेट बना दिया। ध्यान रखना बेटा, ग्लूकोज से मैंने पाइरुवेट बना दिया जो कितने कार्बन का है, हमारे पास तीन कार्बन का है। ये तीन कार्बन के दो मॉलिक्यूल मैंने यहां बना दिया। आगे मेरे पास इसका क्या होगा ये इस बात पे डिपेंड करता है कि टाइप ऑफ सेल क्या है। देखिए अगर मेरे पास, ध्यान से सुने, अगर मेरे पास एरोबिक प्रोसेस है, एरोबिक मतलब अगर सेल के पास ऑक्सीजन अवेलेबल है, उसके अलावा ये सेल मेरे पास क्या है, यूकैरियोट है, यूकैरियोटिक सेल है। इस तरह के सेल में और एरोबिक प्रोसेस में पाइरुवेट, जिसका आप स्ट्रक्चर देख लें तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, इसका स्ट्रक्चर ये है बेटा, देखो ये स्ट्रक्चर होता है पाइरुविक एसिड का, है ना। स्ट्रक्चर याद नहीं करना, समझने के लिए, क्लियर। तो पाइरुवेट जो है वो किसके अंदर आ जाता है, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर आ जाता है। ऐसा किसमें होता है, एरोबिक में और यूकैरियोटिक सेल में। लेकिन मेरे पास पाइरुवेट अगर एनएरोबिक, ऑक्सीजन नहीं है बेटा, ऑक्सीजन की लेस सप्लाई है, उस केस में वो लैक्टिक एसिड बना सकता है। और ये होता है मेरे पास किसके अंदर, प्रोकैरियोट के अंदर भी होता है और मसल सेल के अंदर भी लैक्टिक एसिड बना सकता है। तो ऑक्सीजन की लेस सप्लाई, और ये हो कहां रहा है, साइटोप्लाज्म में। तो हम ये कह रहे हैं बेटा कि on the basis of type of cell and type of condition, सुनो ध्यान से, on the basis of type of cell and type of condition pyruvate have different fate. Pyruvate का अलग-अलग फेट है बेटा। अलग-अलग फेट का मतलब वो क्या दिखा रहा है, अलग-अलग टाइप का फेट शो कर रहा है। अलग-अलग टाइप का क्या शो कर रहा है, फेट शो कर रहा है, मतलब उसका क्या होगा, एरोबिक हो, कंडीशन ऑक्सीजन हो और यूकैरियोटिक सेल हो, तो पाइरुवेट माइटोकॉन्ड्रिया के मैट्रिक्स में जाएगा। Now this is known as matrix, ठीक है। ये आउटर मेम्ब्रेन है माइटोकॉन्ड्रिया की, और ये जो रेड वाली इनफोल्डिंग है, this is inner membrane, this is inner membrane, inner membrane, clear. तो माइटोकॉन्ड्रिया ये, ये अंदर जाएगा। दूसरा हम यहां पे कह रहे हैं अगर ऑक्सीजन की कम सप्लाई है तो लैक्टिक एसिड साइटोप्लाज्म में। दूसरा हम इथेनॉल भी बना सकते हैं अगर माइटोकॉन्ड्रिया है ही नहीं, है ना, इथेनॉल बना सकते हैं। तो मेरे पास पाइरुवेट के तीन फेट है, मेरे पास पाइरुवेट के तीन फेट है जिसको हम देख सकते हैं ऐसे। ध्यान से सुनना बेटा, हमने लिखा फेट ऑफ पाइरुवेट, तो तीन पॉसिबिलिटीज हैं जो पाइरुवेट की मेरे पास तीन पॉसिबिलिटीज हैं। अगर एरोबिक जाएगा और यूकैरियोटिक सेल में तो वो जा रहा है किसके अंदर, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर। किसमें जा रहा है, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर जा रहा है। दूसरा फेट मेरे पास कहां है, लैक्टिक एसिड बना सकते हैं, लैक्टिक एसिड, ठीक है। एक और फेट मेरे पास इथेनॉल बना सकते हैं। इन दोनों के लिए हम वर्ड यूज करते हैं फर्मेंटेशन।
इन दोनों के लिए हम क्या वर्ड यूज करते हैं? फर्मेंटेशन। क्या वर्ड यूज करते हैं? फर्मेंटेशन, है ना, फर्मेंटेशन वर्ड यूज करते हैं। ये चीज क्लियर है बेटा? तो पाइरुवेट हमारे पास, इससे माइटोकॉन्ड्रिया बन गया, पाइरुवेट से हमारे पास क्या बन गया? लैक्टिक एसिड, और पाइरुवेट से हमारे पास इथेनॉल बन गया। क्लियर? ये चीज बन गई। ये चीज समझ आ रही है बेटा आपको? ये चीज समझ आ रही है? तो पाइरुवेट से हमारे पास लैक्टिक एसिड, पाइरुवेट से इथेनॉल, और पाइरुवेट से हमारे पास क्या बन गया? माइटोकॉन्ड्रिया बन गया। क्लियर? माइटो सॉरी माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर जाएगा पाइरुवेट मैट्रिक्स में। अब चलो जरा हम एरोबिक फेट पहले पढ़ रहे हैं। हम क्या पढ़ रहे हैं बेटा? पाइरुवेट का एरोबिक फेट पढ़ रहे हैं। तो सिंपल हम यहाँ पे क्या सीख रहे हैं, देखो हमारे पास क्या हुआ, ग्लूकोज सिक्स कार्बन, उससे ग्लाइकोलिसिस से क्या बना? पाइरुविक एसिड। उस पाइरुविक एसिड को स्ट्रक्चर हमने दिखाया था आपको, ये था, याद करो ऐसा स्ट्रक्चर था, ठीक है। इसको माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर लिया है मैट्रिक्स में। कहां लिया है? मैट्रिक्स में। यहां पर मैं क्या करने वाला हूं, दिमाग में बैठाना है इसे। यहां पर बेटा मैं सबसे पहले करूंगा लिंक रिएक्शन। यहां पर सबसे पहले मैं करूंगा एक लिंक रिएक्शन करके होता है। लिंक रिएक्शन के बाद मैं पढ़ूंगा Kreb Cycle. ये सीक्वेंस पढ़ने वाले हैं, ठीक है, ये सीक्वेंस पढ़ने वाले हैं। ये चीज समझ आ रहा है? तो हम पाइरुवेट को कहां लेकर आ गए? ये मैट्रिक्स है, ये जगह क्या है? मैट्रिक्स, इसमें लेकर आ गए। और इस मैट्रिक्स में हम क्या करेंगे, सबसे पहले लिंक रिएक्शन करेंगे। ना what is link reaction? ये क्या है? ये ग्लाइकोलिसिस और Kreb Cycle के बीच का लिंक है, तो ये भी मैट्रिक्स में हो रहा है। उसके बाद मेरे पास क्या होगी? Kreb Cycle. जरा एक बार प्रॉपर सीक्वेंस समझते हैं, एग्जैक्टली हो क्या रहा है, एग्जैक्टली क्या हो रहा है इसको हम समझते हैं बेटा, ध्यान से देखो जरा। ये आपके पास माइटोकॉन्ड्रिया है, दिस इज माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है, ध्यान से देखेंगे एक बार इसे। दिस इज माइटोकॉन्ड्रिया की इनर मेम्ब्रेन, ठीक है, ये माइटोकॉन्ड्रिया की आउटर मेम्ब्रेन है, ठीक। ये हमने कहा था आपके पास ये हुआ था, एक बार समझ लो इसको क्योंकि आपको ये बात समझ आनी चाहिए। ग्लूकोज से आपने बनाया पाइरुवेट, कितने मॉलिक्यूल बनाए? पाइरुवेट, तीन कार्बन के दो मॉलिक्यूल बनाए। यहां पर आपके पास क्या बना? दो डायरेक्ट एटीपी बने थे, जिन्हें आप क्या नाम देते हो? सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोराइलेशन। और दो आपके पास एनएडीएच बने थे, दो आपके पास क्या बने थे? एनएडीएच। ये जो एनएडी, सॉरी, ये जो एनएडीएच है इससे एटीपी बनाएंगे हम बाद में। अब ये पाइरुवेट को आप यहां ले आए, this location is known as matrix. ये लोकेशन क्या है? मैट्रिक्स है। हम ये पढ़ने वाले हैं। तो ये जो पाइरुवेट है बेटा, ध्यान से समझे, ये जो पाइरुवेट आप यहां लाए हैं, ये जो पाइरुवेट आप यहां लाए हैं, ध्यान से देखना बेटा, ये जो पाइरुवेट आप यहां लाए हैं, ये पाइरुवेट।
इस पायरुवेट से आप क्या करोगे, क्या करोगे, ध्यान से देखें बेटा, इस पायरुवेट से आप क्या करोगे, आप बनाने वाले हो, इस चीज को समझो। पायरुवेट तीन कार्बन का है, पायरुवेट क्या है, तीन कार्बन का है। तो इस पायरुवेट से आप क्या करोगे, पायरुवेट से आप क्या करोगे, आप सबसे पहले एक निकालोगे CO2, ठीक है। तो CO2 निकालने को कहते हैं डीकार्बोक्सिलेशन, और वो बाहर चली जाएगी। उसके बाद आप क्या करोगे, इसमें एक ऑक्सीडेशन कर रहे हो। तो कैसे पता चल रही है ऑक्सीडेशन हो रही है, NADH D plus से NADH बन रहा है, जिसे आप कह रहे हो रिडक्शन हो रही है, और एक कंपाउंड बनता है जिसका नाम एसिटाइल कोएंजाइम ए होता है। अब समझो ध्यान से, पायरुवेट तीन कार्बन का था, पायरुवेट तीन कार्बन का था, उसकी हमने एक तो ऑक्सीडेशन करी, एक क्या करी मैंने, ऑक्सीडेशन करी, और साथ में डीकार्बोक्सिलेशन करी। एनसीईआरटी उसके लिए एक सिंगल वर्ड यूज करती है, ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन, क्योंकि आप समझे रेस्पिरेशन पढ़ रहे हैं, हमारे पास कहीं ना कहीं ऑक्सीडेशन होनी चाहिए। तो हमने क्या किया, पायरुवेट लिया, उस पायरुवेट की हमने क्या करी, ऑक्सीडेशन करी और डीकार्बोक्सिलेशन करी, उससे दो कार्बन का एक कंपाउंड बनाया जिसका नाम एसिटाइल कोएंजाइम ए है। और ये एसिटाइल कोएंजाइम ए किसके अंदर जाकर ऑक्सीडाइज होता है, Kreb Cycle के अंदर। तो Kreb Cycle total eight reaction के साइकिल है जिसके अंदर जाकर ये दो कार्बन का कंपाउंड ऑक्सीडाइज होता है। तो जरा स्टार्ट करते हैं ग्लूकोज से और फिर सीक्वेंस को पकड़ेंगे दोबारा से। देखो हमने ग्लूकोज से स्टार्ट किया, हमने किससे स्टार्ट किया, हमने ग्लूकोज से स्टार्ट किया है, ध्यान से सुनेंगे। ग्लूकोज सिक्स कार्बन का था, हमने कहा रेस्पिरेशन में ऑक्सीडेशन होनी चाहिए, तो हमने ग्लूकोज की पार्शियल ऑक्सीडेशन की, कैसे पता चला, दो NADH बने। ये पायरुविक एसिड हमारे पास, ये पायरुविक एसिड कहां चला गया, इस मैट्रिक्स में आ गया, यहां आ गया, ठीक है। ये पायरुविक एसिड जो है हमारे पास मैट्रिक्स में आ गया। ये पायरुविक एसिड कन्वर्ट हो गया हमारे पास एसिटाइल कोएंजाइम में। किसमें कन्वर्ट हो गया, एसिटाइल कोएंजाइम ए में कन्वर्ट हो गया। समझ लो इस बात को। तो ये पायरुविक एसिड जो है ये हमारे पास एसिटाइल कोएंजाइम ए में कन्वर्ट हो गया। कैसे कन्वर्ट हुआ, ये तीन कार्बन का कंपाउंड था, ऑक्सीडेशन कर रहे हैं, क्योंकि आप हमेशा समझो बेटा इस पूरे प्रोसेस में ऑक्सीडेशन चल रही है, या तो एटीपी बनेगा या एनएडीएच बनेगा। एटीपी और एनएडीएच में क्या फर्क होता है, एटीपी में डायरेक्टली फॉस्फेट के साथ एनर्जी होती है, एनएडीएच में इलेक्ट्रॉन स्टोर है और उससे हम एटीपी बना सकते हैं आगे जाके। ये क्लियर समझ आ रहा है। दूसरा, पायरुवेट जो है उससे मेरे पास एसिटाइल कोएंजाइम ए बन गया, मतलब मैंने तीन कार्बन की चीज को दो कार्बन में कन्वर्ट कर दिया और मैंने यहां ऑक्सीडेशन करी है, एनएडी प्लस से एनएडीएच बनाया है और साथ में CO2 निकाल दिया, तो इसका मतलब तीन कार्बन में से एक कार्बन लॉस हो गई। पर ग्लूकोज के साथ दो पायरुवेट बने थे, तो अगर मैं यहां दो एसिटाइल कोए लिखूंगा तो दो CO2 आएगा। रिपीट कर देता हूं, एक सिंगल पायरुवेट से एक एसिटाइल कोए बना जो दो कार्बन का है, वो हमारे पास किसमें जाएगा, इस Kreb Cycle में जाकर ऑक्सीडाइज होगा और दो CO2 बनेंगे। तो आप समझिए पायरुवेट में कितने कार्बन थे, तीन, तीन में से एक CO2 लिंक रिएक्शन में निकल गई और दूसरी सी, दो CO2 CO इसमें निकल गई Kreb Cycle में। तो हम ये कह सकते हैं कि पायरुवेट का ऑक्सीडेशन कहां कंप्लीट होता है, Kreb Cycle में। फिर रिपीट करेंगे, क्यों रिपीट कर रहे हैं, ताकि आपके दिमाग में बात बैठ जाए, आपको आ जाए, है ना, क्लियर। ऐसा बार-बार बोलने से हमको अच्छा नहीं लगता है, लेकिन हम लोग क्या सोचते हैं कि कोई ऐसी बात आपके दिमाग में क्लिक करे ताकि आपको चीजें समझ आए। ये हमारा मतलब मेन गोल होता है, क्योंकि आप में से बहुत सारे बच्चे चीजों को ऐसे देख रहे हैं कि वो अचानक से आए और देख लेक्चर देखने लगे। हम अभी भी मानते हैं कि आपको पुराने लेक्चर्स या जो भी चीजें लिंक करके पढ़नी चाहिए, ठीक है। फिर से देखिए, ग्लूकोज को ऑक्सीडाइज किया पायरुवेट में, दैट इज पार्शियल ऑक्सीडेशन, क्योंकि कोई CO2 नहीं बनी। दो पायरुवेट के मॉलिक्यूल है, मान लो हम एक की बात कर लेते हैं अभी, एक को जब हम यहां लेकर गए, इसमें से एक CO2 निकाल दी तो डीकार्बोक्सिलेशन, साथ में मैंने NAD प्लस से NADH बनाना क्या है, ये तो रिडक्शन है इस एरो में, ये ऑक्सीडेशन हो रही है। तो इस स्टेप में क्या हो रहा है, ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन। क्या हो रहा है, ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन, मतलब इस ऑक्सीडेशन और डीकार्बोक्सिलेशन दोनों हो रहा है, दोनों हो रहा है। ये चीज समझ आ रही है, ऑक्सीडेशन और डीकार्बोक्सिलेशन दोनों हो रहा है, ठीक है, जिसे हम कहते हैं ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन। ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन का मतलब ये हुआ ऑक्सीडेशन और डीकार्बोक्सिलेशन हो रही है। दूसरा मुझे बताओ पायरुवेट में कितने कार्बन थे, आप कहोगे तीन। मैंने कहा ऑक्सीडेशन कब कंप्लीट होगी, जब तीन CO2 बन जाए। तो इसे मैं लिंक रिएक्शन कहता हूं, क्योंकि ये ग्लाइकोलिसिस और Kreb Cycle के बीच का लिंक है। इसमें हमारे पास क्या हो रहा है, इसमें हमारे पास क्या हो रहा है, ध्यान से सुनेंगे। इसमें हमारे पास पहले CO2 निकली और ये ऑक्सीडेशन हो गई, तो एक CO2 यहां लॉस हो गई, दो CO2 Kreb Cycle में लॉस होती हैं। इसका मतलब ये हुआ पायरुवेट की तीन CO2 लॉस हो गई। कैसे, पहले एक लॉस हुई लिंक रिएक्शन में, कंपाउंड बना एसिटाइल कोए, वो एंटर किया Kreb Cycle में, दो CO2 लॉस हो गई, तो फाइनली पायरुवेट खत्म हो गया Kreb Cycle में, क्लियर। और अगर मैं ग्लूकोज की बात करूं तो एक ग्लूकोज से दो पायरुवेट था, तो दू-, दूसरा पायरुवेट भी सेम फिनिश हो जाएगा। इसका मतलब ये कह सकते हैं कि ग्लूकोज की छह की छह कार्बन कंप्लीटली ऑक्सीडाइज होते हैं। जब आप बचपन से रिएक्शन पढ़ते थे six C O two, C six H twelve O six plus six O two, six C O two जो बनता है वो ये रहा, तीन ये रही सी ओ टू, और क्योंकि पायरुवेट एक है, दो से मल्टीप्लाई करो सिक्स आ जाएगा, ठीक है। अगर आप देखो इसमें क्या-क्या क्वेश्चन बन सकते हैं NEET में। फर्स्ट, कार्बन, कार्बन डाइऑक्साइड की फॉर्मेशन respiration में कहां होती है? हम कहेंगे मैट्रिक्स में। दूसरा, पहली बार CO2 कहां बनती है respiration में? First time production of CO2 occur in which reaction, which metabolic pathway in respiration, that is link reaction. ठीक है, number of CO2 form from one pyruvate is 3, number of CO2 form from one pyruvate in Krebs cycle is 2। ऐसे क्वेश्चंस आएंगे। ये चीज समझ आ रहा है? क्लियर? ये चीज क्लियर समझ आ रही है? ठीक है। और हम कहेंगे एक ग्लूकोज को कंप्लीटली ऑक्सीडाइज कौन करता है? Which process completely oxidize glucose, मतलब 6 CO2 तक कंप्लीट हो जाए, that is Krebs cycle. Clear? अब हम सबसे पहले लिंक रिएक्शन डिटेल में पढ़ रहे हैं और उसके बाद बात करते हैं Kreb Cycle की और फिर ईटीएस की। ध्यान से देखना एक एक चीज को। सबसे पहले हमारे पास ये माइटोकॉन्ड्रिया, ध्यान से देखेंगे, this is mitochondria की इनर मेम्ब्रेन ये, and this one is outer membrane. इसके बाहर हम बना लेते हैं, दिस इज आउटर मेम्ब्रेन। अगर किसी को ट्रांसपोर्ट का लेक्चर याद हो, आउटर मेम्ब्रेन में पोरिन्स होती हैं। पोरिन्स आर प्रोटीन, जिसमें से क्या चला जाता है, कुछ मेरे पास क्या चला जाएगा, पोरिन्स एक प्रोटीन है जिसमें से हमारे पास क्या चला जाएगा बेटा, जिसमें से हमारे पास आ, कुछ प्रोटीन्स भी निकल जाती, इतनी बड़ी होती थी। Outer membrane of mitochondrial chloroplast होती थी। चलो बात कर लेते हैं। मेरे पास ग्लूकोज है बेटा, बार बार लिखते हैं इसलिए ताकि आपके दिमाग में बैठ जाए, है ना, क्लियर। अगर दिमाग में कुछ और नहीं है, कुछ बच्चों में सेलुलोज का एक कंपाउंड होता है दिमाग में जिसे हम लोग कई बार भूसा बोलते हैं, वो ना हो तो अच्छा समझ आएगा, है ना, ठीक है, कोई बात नहीं। ध्यान से सुने बेटा, पाइरुवेट है, पाइरुवेट से हमारे पास क्या, ये पाइरुवेट को अंदर लाए, ये पाइरुवेट का स्ट्रक्चर है, ठीक है। अब हम लिंक रिएक्शन पढ़ रहे हैं, ध्यान से देखेंगे सब लोग एकदम फोकस करके। लिंक रिएक्शन में सबसे पहले मैंने CO2 निकाल दिया, ये COH जो होता है ये CO2 की फॉर्म में चला गया, ठीक। फिर मैंने क्या किया, NAD plus से NADH बना दिया, ठीक है। अगर मान लो मैं CO2 निकाल दूं, मान लो इस कंपाउंड को हटा दूं, तो आपको दिख रहा है C डबल बॉन्ड O, उसके साथ H आ जाएगा, तो एल्डिहाइड हुआ। फिर इसके ऑक्सीडेशन करूंगा तो एसिटिक एसिड बनेगा। देखो मैंने क्या बोला, मैंने कहा ये पायरुविक एसिड है, स्ट्रक्चर नहीं करना होता, समझने के लिए बता रहा हूं। पायरुविक एसिड कितने कार्बन है, दो, तीन कार्बन है। पायरुविक एसिड कितने कार्बन है, तीन, इधर से काउंट करेंगे ना, ठीक है, अब उसमें अगर ध्यान से देखो, पहले फर्स्ट कार्बन वाला CO2 की फॉर्म में चला गया और इस कार्बन की ऑक्सीडेशन करके एसिटिक एसिड बना देंगे। क्या बना देंगे? Acetic acid. एसिटिक एसिड का फॉर्मूला समझते हो? ये आ गया ना, देख रहे हो, ये आ जाएगा। और फिर क्या करेंगे, इस पर एक कंपाउंड जोड़ देंगे कोएंजाइम ए, टेम्पररी। तो मैंने यहां से एक कंपाउंड जोड़ दिया जिसका नाम क्या था, कोएंजाइम ए। तो अगर आप याद करो, मीथेन पर कोई कंपाउंड जोड़ते तो, तो मीथेन मिथाइल बन जाता था हाइड्रोजन हटा के। तो एसिटिक एसिड पर अगर आप कोई कंपाउंड जोड़ोगे तो एसिटाइल बन जाएगा, और उसके साथ क्या जोड़ा आपने, कोएंजाइम ए। तो इस कंपाउंड का नाम क्या रख दूं मैं, एसिटाइल कोएंजाइम ए। कंपाउंड बना दिया एसिटाइल कोएंजाइम ए, ठीक है, ये बन गया कंपाउंड। अब एसिटाइल कोएंजाइम ए जो है, एसिटाइल कोएंजाइम ए जो हमारे पास है वो दो कार्बन का है। वो क्या है, दो कार्बन का। ये चीज समझ आ रही है, ये दो कार्बन का है, ठीक है। अब ये दो कार्बन का एक CO2 चलेगी। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये समझनी है हमने, इस प्रोसेस में एक तो ऑक्सीडेशन हुई है और साथ में क्या हुई है, डीकार्बोक्सिलेशन। ऑक्सीडेशन के साथ क्या हुई है बेटा, डीकार्बोक्सिलेशन हुई है। मतलब ऑक्सीडेशन मतलब NAD प्लस से NADH बना है, डीकार्बोक्सिलेशन मतलब CO2 बाहर गया है। तो इसको एक सिंगल नाम दे सकते हैं, सिंगल नाम दे सकते हैं ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन, ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन। और मैंने आपको एक चीज और बोली थी बेटा कि जब भी NADH इन्वॉल्व हो, ऑल्दो CO2 भी निकला है, जब भी NADH इन्वॉल्व हो, एंजाइम का नाम क्या रखोगे, एंजाइम का नाम आएगा डीहाइड्रोजिनेज। क्या आ गया, डीहाइड्रोजिनेज, और पूरा नाम आएगा पाइरुवेट डीहाइड्रोजिनेज, ठीक है। तो पाइरुवेट डीहाइड्रोजिनेज मेरे पास किसका नाम है, एंजाइम का नाम है। समझ आ गई बेटा, पाइरुवेट डीहाइड्रोजिनेज एंजाइम का नाम है जो क्या कर रहा है, इस रिएक्शन को करा रहा है, और कहां पर है, मैट्रिक्स में। तो आपको यह समझ आना चाहिए कि पाइरुवेट जो तीन कार्बन का था वो यहां आया, उसकी ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन हुई, CO2 निकला तो वो CO2 बाहर चला जाएगा, और साथ में ऑक्सीडेशन हुई। ऑक्सीडेशन का सबूत क्या होता है, NADH बनना, क्योंकि इस एरो में ऑक्सीडेशन हो रही है तो इस वाले में देख रहे हो H जुड़ रहा है, रिडक्शन हो रही होगी, ठीक है, ये एंजाइम ये, और इसको चाहिए होता है Mg plus two as a cofactor. Cofactor का टॉपिक एंजाइम में पढ़ेंगे। और क्या चाहिए होता है बेटा Mg प्लस टू के अलावा, और इसको चाहिए होता है, ध्यान से सुनेंगे, इसको चाहिए होता है बेटा, इसको इसके अलावा चाहिए होता है, हमारे पास कुछ और कोफैक्टर होते हैं, टीपीपी, कोएंजाइम कहते हैं टीपीपी, थाइमीन पायरोफॉस्फेट, है ना। ये अपने दिमाग में बात बिठा लो, आपको विटामिन्स जो होते हैं, विटामिन्स जो होते हैं वो नॉर्मली एक, एक कंपाउंड बनाते हैं जिन्हें कोएंजाइम कहते हैं, जो एंजाइम्स के काम करने के लिए जरूरी होते हैं, ठीक है।
अब देखो एसिटाइल कोए दो कार्बन है, ठीक है, क्लियर। अब ये किसमें एंटर करेगा? Kreb Cycle में। अब हम Kreb Cycle पढ़ेंगे। अच्छा, अगर पायरुविक एसिड कितने होते? दो होते, क्योंकि ग्लाइकोलिसिस से तो दो ही आएंगे, तो मेरे पास दो CO2 बनती है और दो ही NADH बनते हैं। क्लियर है? तो अब हम उस कंडीशन में हैं कि हम क्या पढ़ सकते हैं बेटा? अब हम पढ़ सकते हैं क्या? Kreb Cycle. हम बात करने वाले हैं किसकी? Kreb Cycle की, ठीक है। हम पढ़ेंगे Kreb Cycle. ध्यान से सुनना, Kreb Cycle क्या है, ठीक है। इसको याद कराने का एक तरीका बताऊंगा, वो मेरा बनाया हुआ नहीं है, ठीक है, पहले ही बता दूं। पहले Kreb Cycle सुन लो है क्या, ठीक है, एग्जैक्टली है क्या Kreb Cycle, ध्यान से सुनो, इंपॉर्टेंट बता रहा हूं जो है आपके पास। Kreb Cycle है क्या, ठीक है। देखिए हमारे पास इस जगह को हम कह रहे हैं मैट्रिक्स, ये जगह मैट्रिक्स है, ठीक। तो यहां पर हमारे पास Kreb Cycle होती है। Kreb Cycle जो है एक ऐसा प्रोसेस है, Kreb Cycle है क्या, जहां पर किसकी ऑक्सीडेशन होती है? ऑक्सीडेशन ऑफ किसकी? ऑक्सीडेशन ऑफ एसिटाइल कोए, है ना। हम लोग जो एसिटाइल कोए बना है ना लिंक रिएक्शन में, उसको यहां ऑक्सीडाइज करते हैं। इसका मतलब दो CO2 यहां बनेगी। Kreb Cycle मैट्रिक्स में होती है। दूसरी चीज, इसका एक और नाम है बेटा TCA, tricarboxylic acid cycle. Tricarboxylic acid cycle मतलब जो कंपाउंड बनता है, फर्स्ट कंपाउंड जो सिट्रिक एसिड होता है, जैसे C3 cycle होती थी, याद करो C3 cycle में पहला कंपाउंड क्या होता था? पहला कंपाउंड क्या था? PGA, तीन कार्बन का था। इसमें पहला कंपाउंड सिट्रिक एसिड है, इसलिए इसको सिट्रिक एसिड साइकिल भी कहते हैं। सिट्रिक एसिड साइकिल में जो सिट्रिक एसिड है वो हमारे पास बेटा फर्स्ट कंपाउंड है, इस साइकिल का पहला कंपाउंड होता है, फर्स्ट कंपाउंड होता है। तो फर्स्ट कंपाउंड जो है वो सिक्स कार्बन का है और वो सिट्रिक एसिड है, उसमें तीन COOH ग्रुप होते हैं, इसीलिए इस साइकिल को हम नाम देते हैं TCA या सिट्रिक एसिड साइकिल, क्योंकि पहला कंपाउंड है, और Kreb Cycle साइंटिस्ट के नाम। तो Kreb Cycle जो है उसके तीन नाम है, Kreb Cycle, tricarboxylic acid cycle, और हम बोलेंगे उसको एक और नाम क्या दे रहे हैं आप देख लो, सिट्रिक एसिड साइकिल, मतलब सिट्रिक एसिड इसमें बनता है। सिट्रिक एसिड में ही तीन COH ग्रुप होते हैं। तो स्टार्ट करते हैं प्रोसेस को समझना, पर सबसे पहले इनके वो बेसिक पॉइंट जो हम सबके लिए पढ़ते हैं। सबसे पहले लोकेशन। लोकेशन कहां हो रहा है? मैट्रिक्स में, matrix of mitochondria. Location question के पर्पस के लिए बहुत जरूरी है।
दूसरा location, first is location, second क्या है बेटा, सेकंड क्या है, फर्स्ट इज लोकेशन, है ना, लोकेशन, तो मैट्रिक्स ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया हो गया। फिर हमारे पास नेक्स्ट है, नेक्स्ट है हमारे पास ये लोकेशन हो गया मैट्रिक्स ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है। उसके बाद हम लोग बात करते हैं, आ, ये तो लोकेशन हो गया बेटा। उसके बाद हम बात करते हैं इसमें कितने रिएक्शन है। ग्लाइकोलिसिस में कितने थे बेटा, टेन, यहां पर टोटल एट रिएक्शन है। इस एट रिएक्शन में से सेवन मैट्रिक्स में होते हैं प्रॉपरली, और एक रिएक्शन मेरे पास इनर मेम्ब्रेन पर अटैच होता है, एंजाइम इनर मेम्ब्रेन पर अटैच होता है। मतलब कि मैं ये कह रहा हूं ये सारे एंजाइम यहां मैट्रिक्स में है, ये जगह मैट्रिक्स है, सारे एंजाइम यहां है। एक एंजाइम मेम्ब्रेन बाउंड होता है, ये इनर मेम्ब्रेन है बेटा, ये मेरे पास क्या है, इनर मेम्ब्रेन माइटोकॉन्ड्रिया की, तो एक एंजाइम उससे जुड़ा हुआ होता है इनर मेम्ब्रेन पर, तो रिएक्शन वही होगा। उस एंजाइम का नाम है सक्सीनेट डिहाइड्रोजिनेज। ये सबसे इंपॉर्टेंट एंजाइम है, आपको बायोमोलिक्यूल में ये वहां मिल जाएगा नाम जहां हमारे पास एंजाइम इनहिबिटर लिखे हुए हैं, जहां कॉम्पिटिटिव इनहिबिशन लिखा हुआ है बायोमोलिक्यूल में, वहां आपको ये नाम मिल जाएगा सक्सीनेट डिहाइड्रोजिनेज, है ना। ये वो एंजाइम है जो बेसिकली क्या करता है, सक्सिनिक एसिड को कन्वर्ट करता है फ्यूमेरिक एसिड में। बात करेंगे अभी। देखो सबसे पहले समझो Kreb Cycle के स्टेप्स क्या है, है ना। हमें डिटेल पढ़नी है Kreb Cycle के, उसके स्टेप्स देखने हैं बेटा। हमें क्या देखने हैं, Kreb Cycle के स्टेप्स देखने हैं, ठीक है। डिटेल हम देखेंगे। देखो हम स्टेप्स देख रहे हैं। सबसे पहले देखो क्या होता है। सबसे पहले आप स्टेप्स याद करो तो क्या होगा, हमारे पास एक चार कार्बन का कंपाउंड होता है जिसका नाम ओए होता है। ओए फोर कार्बन का है, ठीक है। ओए की फुल फॉर्म अभी देखेंगे, नाम है ऑक्सैलो एसिटिक एसिड। बेटा मैं स्ट्रक्चर भी बता सकता हूं, पर स्ट्रक्चर आपके सिलेबस में नहीं है, इनके समझने के लिए आप देख लो, भले ही आपका मन करे। ये स्ट्रक्चर होता है इसका, है ना, ये स्ट्रक्चर होता है। स्ट्रक्चर आपके सिलेबस में नहीं है इसलिए नहीं बता रहे, क्लियर, इसलिए नहीं बता रहे। ये देखो, अगर आप देखो इसमें दो सी ओ एच ग्रुप है, इसे डाई कार्बोक्सिलिक एसिड बोल सकते हैं। तो as structure is not in syllabus, तो मूव करते हैं आगे और आगे की बात करते हैं। ध्यान से देखें बेटा, ये देखें ध्यान से। तो OA जो है मेरे पास चार कार्बन का है। इस OA में हम क्या करेंगे, ध्यान से देखें, इस OA में हम क्या करेंगे बेटा, इस OA में हमने एसिटाइल कोए ऐड कर दिया, एसिटाइल कोए ऐड किया, जो कहां से आया था, लिंक रिएक्शन से, दो कार्बन है। दूसरा एनसीईआरटी ध्यान से पढ़ना, उसने लिखा है साथ में पानी भी ऐड किया है, इसलिए प्रोसेस का नाम कंडेंसेशन है। पानी की प्रेजेंस में कर रहे हैं तो हम कह रहे हैं कंडेंसेशन कर दी, ये प्रोसेस का नाम है, फिर प्रोसेस का नाम।
इससे मेरे पास सिक्स कार्बन का कंपाउंड बनेगा जिसका नाम सिट्रिक एसिड है। सिट्रिक एसिड कितने कार्बन का है? सिक्स कार्बन का। कितने कार्बन का है बेटा मेरे पास? सिक्स कार्बन का सिट्रिक एसिड बन गया। ठीक है, सिट्रिक एसिड बन गया। तो इसका मतलब आपने क्या किया, आपने ये काम किया, आपने ये दो कार्बन के कंपाउंड को आपने किससे जोड़ा? चार कार्बन से जोड़ा। तो आपके पास फाइनली क्या बन गया? आपके पास सिट्रिक एसिड बन गया, जो कितने कार्बन का है? छह कार्बन का है। अब जरा आगे जाते हैं, आगे जाते हैं। ओए जो है उसने सिट्रिक एसिड बना दिया। क्लियर? ध्यान से सुने बेटा, ध्यान से सुने। अब सिट्रिक एसिड जो है, सिट्रिक एसिड जो है हमारे पास, उस सिट्रिक एसिड ने, ध्यान से देखेंगे, ओए ने सिट्रिक एसिड बना दिया। सिट्रिक एसिड का हमने आइसोमर बनाया। क्या बनाया बेटा? आइसोमर। हमने आइसोमर बनाया। बहुत ध्यान से देखना मैं क्या बता रहा हूं। देखो, हम अगले स्टेप में क्या करेंगे, सिट्रिक एसिड का आइसोमर बनाएंगे, जिसे आइसोसिट्रेट कहते हैं बेटा। क्या बोलते हैं? आइसोसिट्रेट, है ना, आइसोमर बना दिया। तो पहला स्टेप ये था, दिस वाज फर्स्ट स्टेप जिसमें हमने कंडेंसेशन करी। दिस वाज सेकेंड स्टेप, अभी एंजाइम डिस्कस करेंगे। ठीक है, क्लियर? अगर आप चाहें तो हम सिट्रिक एसिड का स्ट्रक्चर देख सकते हैं, जो मैंने आपको जस्ट समझा सकता हूं मैं ये। जैसे मान लो सिट्रिक एसिड का स्ट्रक्चर ये होता है बेटा, देखोगे तो आपको समझ आ जाएगी बात। इस तरीके का स्ट्रक्चर होता है सिट्रिक एसिड का। ठीक है, इस तरीके का स्ट्रक्चर होता है बेटा हमारे पास, ये सिट्रिक एसिड होता है। कितने COH हैं आप देख पा रहे हो, कितने COH हैं, इसलिए इसको ट्राई कार्बोक्सिलिक एसिड, एक दो और तीन, इसलिए इसको हम ट्राई कार्बोक्सिलिक एसिड कहते हैं बेटा। देख रहे हो कितने COH हैं, तीन है ना, तीन COH हैं, इसलिए ट्राई कार्बोक्सिलिक एसिड कहते हैं। क्लियर हो गई बात? इसको हम क्या बोलते हैं, ट्राई कार्बोक्सिलिक एसिड। ये रहा टीसीए, इन शॉर्ट में इसको लिख सकता हूं टीसीए। अब मैंने क्या किया, देखो ऑक्जेलो एसिटिक एसिड चार कार्बन था, एसिटाइल को ये जोड़ के कंडेंसेशन करके सिट्रिक एसिड बना दिया। सिट्रिक एसिड से मैंने बनाया आइसोसिट्रेट, जो कितने कार्बन है, ये भी छह कार्बन है, सिर्फ आइसोमर है। आइसोमर का क्या मतलब हुआ, ये जो OH की पोजीशन है इसको यहां शिफ्ट कर दिया, H को यहां ले आए, यही किया, आइसोसिट्रेट कहते हैं उसे। अब इस आइसोसिट्रेट की मैं ऑक्सीडेशन कर रहा हूं, ऑक्सीडेशन कर रहा हूं, और कंपाउंड का नाम है ऑक्सैलोसक्सिनेट। क्या नाम है? ऑक्सैलोसक्सिनेट नाम है। ये अभी भी छह कार्बन का है। अगर आपसे मैं कह रहा हूं ऑक्सीडेशन कर रहा हूं, तो ऑक्सीडेशन में क्या बनना चाहिए, NAD प्लस से NADH बनना चाहिए। तो फिर से रिपीट करेंगे थर्ड स्टेप तक।
फर्स्ट स्टेप का मतलब है OA के साथ एसिटाइल कोए को कंडेंस करना, कोएंजाइम ए निकल जाता है, उसका कोई यूज नहीं, बस वो क्यों जुड़ा था, कंडेंसेशन के लिए जो एनर्जी चाहिए वो उस बॉन्ड में थी जो कोएंजाइम जुड़ा हुआ था, तो मैंने जोड़ दिया इनको, ठीक है। मेरे पास छह कार्बन का सिट्रिक एसिड आ गया, क्लियर। इसमें तीन COH ग्रुप है, इसलिए इसे टीसीए भी बोलेंगे। इसका मैंने आइसोमर बना दिया। उसके बाद जो मेरे पास क्या है बेटा, थर्ड स्टेप में मैंने क्या करी है, ऑक्सीडेशन। क्या करी मैंने, ऑक्सीडेशन करी। अब ध्यान से देखो, अब मैं कर रहा हूं डीकार्बोक्सिलेशन। इस स्टेप में CO2 निकाल रहा हूं। अगर मैं CO2 निकाल रहा हूं तो उसके लिए क्या वर्ड यूज करोगे, क्या वर्ड यूज करोगे, डीकार्बोक्सिलेशन। हम क्या करते हैं बेटा, हम क्या करते हैं, इन दोनों स्टेप को, इसको थ्री ए लिख देता हूं, इसको थ्री बी लिख देता हूं। अगर आप ध्यान से देखो, इन दोनों स्टेप को साथ में देखो, थ्री ए और थ्री बी स्टेप को, इसमें ऑक्सीडेशन हुई है, इसमें डीकार्बोक्सिलेशन हुई है। अगर मैं अपना पिछले वाला कॉन्सेप्ट लगाऊं, ऑक्सीडेशन और डीकार्बोक्सिलेशन अगर साथ होती है तो क्या वर्ड यूज करते हैं, हम वर्ड यूज करते हैं ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन, है ना। क्या वर्ड यूज करते हैं, ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन वर्ड यूज करते हैं, ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन ये वर्ड यूज करते हैं। थोड़ा सा एक बार फिर से लिखते हैं इसको, एक मिनट, थोड़ा सा एक बार फिर से लिखेंगे ताकि एक बार साफ साफ लिख देते हैं। देखो, this is oxidation and this one is decarboxylation. तो एक सिंगल वर्ड यूज कर सकते हैं दोनों के लिए, वो नाम रहेगा, मैं लिख देता हूं, नाम रहेगा ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन। तो इसका मतलब इनको कंबाइन एक स्टेप मान लेते हैं, ऑक्सीडेटिव ये मतलब थ्री ए थ्री बी एक ही स्टेप है। अब आप देख लो, एक CO2 जाने के बाद छह कार्बन की चीज कितनी की हो जाएगी, पांच कार्बन की, और जो कंपाउंड बनेगा उसका नाम है अल्फा कीटो ग्लूटरेट, और ये कितने कार्बन है, फाइव कार्बन है, ठीक है। ये फाइव कार्बन का कंपाउंड बन गया। इसमें एक और बार मैंने ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन करी, मतलब मैंने क्या किया, CO2 निकाल दिया और क्या बना दिया, NAD प्लस से NADH बना दिया। इसको मैं थर्ड स्टेप मान रहा हूं, मान लो फोर्थ स्टेप मान रहा हूं, ठीक है, क्लियर, ठीक है। और मैंने क्या किया बेटा, देखो मैंने क्या किया, मैंने इसकी ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन करी तो मेरे पास कंपाउंड बनना था, मेरे पास कंपाउंड बनना था, सुनना ध्यान से, मेरे पास कंपाउंड बनना था सक्सिनिक एसिड।
सक्सिनिक एसिड बनना था, ये कंपाउंड बनना था चार कार्बन का, क्योंकि आप देखो सिक्स कार्बन है, एक CO2 यहां निकली है और एक CO2 यहां निकली है, दो CO2 निकल गई, ठीक है। तो मेरे पास सिक्स कार, चार कार्बन का सक्सिनिक एसिड बनना था। ये जो बनना था क्या बनना था बेटा, फोर कार्बन का, एक मिनट रुकेंगे, फोर कार्बन का सक्सिनिक एसिड बनना था, जिसे हम सक्सिनेट भी कहते हैं। क्लियर? लेकिन होगा क्या, जब ये मैंने ऑक्सीडेशन करी, मतलब ये वाला ऑक्सीडेशन जब करी मैंने, उस एनर्जी से NADH बना लिया और एक्स्ट्रा एनर्जी थी टेम्पररी, मैंने क्या जोड़ दिया, कोएंजाइम ए जोड़ दिया, टेम्पररी जोड़ा। तो बीच में मेरे पास एक कंपाउंड और आ गया, उसका नाम था सक्सिनाइल कोए। सक्सिनाइल कोए मतलब मैं ये कह रहा हूं बनने वाला तो सक्सिनिक एसिड था, लेकिन क्योंकि ऑक्सीडेशन ने इतनी ज्यादा एनर्जी बनाई, मैंने टेम्पररी कोएंजाइम ए जोड़ दिया उसमें। अगले स्टेप में कोएंजाइम ए हटाऊंगा तो एटीपी जैसी चीज बनेगी जिसे जीटीपी कहेंगे। तो सक्सिनाइल कोए से जब सक्सिनिक एसिड बनाओगे तो आपके पास फाइनली क्या बन जाएगा, एक एनर्जी कंपाउंड बनेगा जिसे जीडीपी से जीटीपी कह दिया। और एनसीईआरटी कहती है जीटीपी को आप कन्वर्ट कर सकते हो किसमें, एटीपी में। मतलब जीटीपी से आप वापसी जीडीपी बना लो, और यहां एडीपी से क्या बना दिया आपने, एटीपी। एरो देखो बेटा ध्यान से, ये वाला एरो इधर गया है, मतलब जीटीपी जीडीपी में कन्वर्ट हो गया, एक फॉस्फेट कम हो गया, और ये वाला एरो इधर गया, मतलब एडीपी एटीपी में आ गया। समझ आ रहा है? एनर्जी फाइनली किसमें आ गई, एटीपी में, बना पर जीटीपी था। जीटीपी और एटीपी दोनों एनर्जी की फॉर्म है। सक्सिनिक एसिड से हम एक अलग कंपाउंड बनाते हैं ऑक्सीडेशन करके, उसका नाम फ्यूमेरिक एसिड है, फ्यूमरेट कहते हैं। इस रिएक्शन में ऑक्सीडेशन हो रही है, कैसे पता? क्योंकि इसमें मेरे पास बनेगा FAD से, आप देख रहे हैं FADH2, ये NADH जैसा ही होता है पर कंपाउंड अलग है। तो FAD से FADH2, hydrogen लगना, ये रिडक्शन है यहां से ये वाली एरो में, तो इस वाली एरो में, ये वाली एरो में ऑक्सीडेशन हो रही है। तो मैंने क्या बना दिया, फ्यूमरेट बना दिया। फ्यूमरेट जो है बेटा ये अभी भी चार कार्बन है, देख रहे हो यहां से, ये चार कार्बन है, ये चार कार्बन है, ठीक है। अब इस फ्यूमरेट से हम एक कंपाउंड बनाते हैं मैलिक एसिड, और उसके लिए हम क्या करते हैं, यहां पर वाटर ऐड करते हैं। अब मैलिक एसिड से हम वापसी ऑक्सीडेशन करके, अगर तुम्हें याद हो सी फोर साइकिल, OA से हमने OA की रिडक्शन करके मैलिक एसिड बनाया था, मैलिक एसिड की ऑक्सीडेशन करके OA बना रहे हैं, तो मेरे पास एक NADH यहां आ जाएगा, NAD प्लस से NADH।
क्लियर? तो एक बार जरा फिर से रिपीट करूंगा, ध्यान से देखना। OA चार कार्बन है, इस चार कार्बन के कंपाउंड में दो कार्बन का एसिटाइल कोए जोड़ा, इसे हम कंडेंसेशन कहते हैं। सिट्रिक एसिड आया जो सिक्स कार्बन का था, इस सिक्स कार्बन की सिट्रिक एसिड की हमने क्या करी, आइसोमेराइजेशन, और क्या बनाया, आइसोसिट्रेट बनाया। क्लियर है? आइसोसिट्रेट बनाया। इस आइसोसिट्रेट की हमने क्या करी, ऑक्सीडेशन करी। क्या करी, ऑक्सीडेशन। और फाइनली हमने क्या बना दिया, एनएडीएच बना दिया। एनएडी प्लस से हमारे पास एनएडीएच बना दिया। क्लियर? एनएडी प्लस से हमारे पास क्या बना दिया, एनएडीएच बना दिया। ये चीज समझ आ रहा है? फिर उस आइसोसिट्रेट से हमारे पास ऑक्जेलोसक्सिनेट बना। देखो हमने क्या किया, आइसोसिट्रेट की आप मान लो एक बार ऑक्सीडेशन इस वाले स्टेप में और एक बार उसमें डीकार्बोक्सिलेशन करी, दोनों को मिला के हमने ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन कह दिया। एक ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन यहां हुई है, एक ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन यहां हुई। आप देखते हैं ध्यान से, अगर आप साइकिल में देखो मेरे पास टोटल दो कार्बन कंपाउंड एंटर किया था, एक CO2 ये लॉस हो गई, एक CO2 यहां लॉस हो गई। इसका मतलब जब सक्सिनाइल कोए बना है उसके बाद से तो सिर्फ रीजनरेशन चल रही है ऑक्सीडेशन करके। ये एनसीईआरटी लिखती है, क्या चल रही है, रीजनरेशन। तो हम यहां पर ये कह रहे हैं, ध्यान से सुनेंगे, हमने क्या किया है। अब देखो ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन करके हमने अल्फा कीटो ग्लूटरेट बना लिया, ठीक है। उस अल्फा कीटो ग्लूटरेट पांच कार्बन है, इसकी भी हमने ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन करी, चार कार्बन का सक्सिनाइल कोए आ गया। हमने कोए क्यों, कैसे क्यों जोड़ा, एक्स्ट्रा अमाउंट ऑफ एनर्जी थी, CO2 निकला ये। अगर मैं आपसे नाम पूछूं एंजाइम का, आप कहोगे अल्फा कीटोग्लूटरेट डीहाइड्रोजिनेज, क्योंकि क्या इन्वॉल्व है, एनएडीएच। यहां भी क्या नाम होगा, आइसोसिट्रेट डीहाइड्रोजिनेज। क्लियर? यहां सबसे इंपॉर्टेंट एंजाइम है सक्सिनेट डीहाइड्रोजिनेज, जो सक्सिनिक एसिड से क्या बना रहा है, फ्यूमरेट बना रहा है। क्या बना रहा है बेटा, फ्यूमरेट बना रहा है। इतनी चीज समझ आ रही है, बताओ। अब देखो ये हो गया। अब देखो हमने क्या किया, अल्फा कीटोग्लूटरेट से सक्सिनाइल कोए बनाया, अगले स्टेप में सक्सिनिक एसिड बनाया, तो क्या बन गया मेरे पास, मेरे पास बन गया जीटीपी। अब ये जो सक्सिनिक एसिड है इसको कन्वर्ट करते हैं हम किसमें, फ्यूमरेट में। किसमें कन्वर्ट करते हैं बेटा, फ्यूमरेट में। ये चीज समझ आ रही है? और फ्यूमरेट को कन्वर्ट करते हैं मैलिक एसिड में। जरा एक बार स्टेप्स को फिर से देखेंगे और चीजों को समझेंगे कहां पर क्या हमें और याद रखना है। ध्यान से देखें बेटा, मैं जो बोल रहा था वो ये कह रहा था, देखो यहां पर हमने क्या किया, सक्सिनाइल कोए से सक्सिनेट, जब कोएंजाइम ए हटेगा तो सक्सिनिक एसिड बना और उस एनर्जी से जीटीपी बनाई। फिर मैंने इस स्टेप में पानी ऐड, मतलब इस स्टेप में ऑक्सीडेशन करी फिर से, फिर मैंने पानी ऐड किया और लास्ट स्टेप में फिर से ऑक्सीडेशन करी है। अगर आप ध्यान से देखें नेट प्रोडक्ट में क्या बना, तीन एटीपी, एक एनएडीएच और एक मेरे पास क्या बना है, सॉरी ती, एक मिनट, एक मिनट बेटा, तीन NADH, देखो क्या बना, तीन NADH बना है बेटा, एक FADH2 बना है और एक GTP बना है जो किसके बराबर है, एक ATP के। क्लियर? एक बार फिर से देखते हैं जो हमने बात करी है उनको एक बार फिर से देखते हैं। हमने क्या पढ़ा इसको, हमने पढ़ा सबसे पहले हमारे पास OA है, OAA जो कितने कार्बन है, चार कार्बन। उस OA की पे हमने कंडेंस करा किसको, एसिटाइल कोए को, तो हमने बनाया सिट्रिक एसिड, जिसको हम कह रहे हैं सिट्रेट। ठीक है, क्लियर? सिट्रेट बना दिया। यहां पर हमने क्या जोड़ा है, कोएंजाइम ए, जो दो कार्बन है, दो कार्बन और चार कार्बन, छह कार्बन, साथ में पानी था, याद रखना। क्लियर? ठीक है। सिट्रेट कितने कार्बन है, सिक्स कार्बन। इस सिट्रेट से हमने क्या बनाया, आइसोसिट्रेट, आइसोमर बना दिया। आइसोसिट्रेट से हमने पहली क्या करी, ऑक्सीडेशन, यहां बनाया ऑक्सैलो सक्सिनेट। ठीक है, हमने क्या करी, ऑक्सीडेशन करी। ठीक है बेटा, हमने क्या करी, ऑक्सीडेशन करी और क्या कंपाउंड बनाया, ऑक्सैलो सक्सिनेट। ये कंपाउंड बनाया जो सिक्स कार्बन का है, पर यहां पर मैंने ऑक्सीडेशन कर रखी है, तो ऑक्सीडेशन करने का मतलब मेरे पास क्या बना, NAD plus से क्या बन गया, NADH। और अगले स्टेप में मैंने CO2 निकाल दी, तो इन दोनों स्टेप को साथ कंसीडर कर रहे हैं, तो मेरे पास पांच कार्बन का कंपाउंड बना जिसका नाम है अल्फा कीटोग्लूटरेट। क्या नाम है, अल्फा कीटोग्लूटरेट, पांच कार्बन का। ठीक है, क्लियर, पांच कार्बन का ये हो गया। तो हमने क्या किया, सिक्स कार्बन, ये सिक्स कार्बन और ये हमारे पास ऑक्सैलोसक्सिनेट जो है सिक्स कार्बन, अल्फा कीटोग्लूटरेट जो है वो फाइव कार्बन है, समझ लो इस बात को, फाइव कार्बन है। और यहां मेरे पास फाइव कार्बन जो है, फाइव कार्बन जो है वो बना दिया मैंने। अब मैं क्या कह रहा हूं बेटा, फाइव कार्बन का अल्फा कीटोग्लूटरेट, इसकी फिर ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन करो। देखो CO2 निकालना, डीकार्बोक्सिलेशन, NAD plus से क्या करना, NADH बनाना, क्या हुआ, ऑक्सीडेशन। तो इसे भी आप क्या लिखोगे, ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन। यहां तक समझ आ रहा है? तो अभी तक कितने स्टेप पढ़े, पहला स्टेप मान लो ये फर्स्ट था, ये फर्स्ट स्टेप के एंजाइम का नाम सिट्रेट सिंथेज, सिट्रेट बना रहा है, कंडेंसेशन कर रहा है। ये एक आइसोमरेज होना चाहिए, आइसोमरेज है ना, आइसोमरेज होना चाहिए, पर इसका नाम हम क्या रखते हैं, आइसोमरेज का एक कॉमन नेम वर्ड यूज करते हैं, वो नाम है सिस एकोनिटेज।
ये कॉमन नाम होता है। हमने कहा था बेटा एंजाइम को दो तरीके से नाम देते हैं, कॉमन नाम होता है और रिएक्शन बेस्ड, और एक होता है सबस्ट्रेट के नाम पे। तीसरा हम यहां पर इन दोनों का कंबाइन एंजाइम रखेंगे, थर्ड स्टेप बोलेंगे। और उस एंजाइम का नाम हम क्या रख रहे हैं, हम लिख रहे हैं आइसोसिट्रेट डीहाइड्रोजिनेस, क्योंकि मैंने बोला था नाम किसके बेस्ड आएगा, डीहाइड्रोजिनेस। मेरे पास फाइव कार्बन का ये बन गया। तो अभी तक एक एनएडीएच बना है और एक CO2 जा चुकी है। इस स्टेप में भी एंजाइम क्या होगा, अल्फा कीटोग्लूट्रेट सबस्ट्रेट के नाम पे, और साथ में आप क्या रखोगे, डीहाइड्रोजिनेस। क्या रख रहे हो, डीहाइड्रोजिनेस। ठीक है, आपने क्या रख दिया, डीहाइड्रोजिनेस रख दिया। अब ये पांच कार्बन है, अल्फा कीटोग्लूट्रेट, ठीक है, CO2 निकल गई, चार कार्बन रह गया, ऑक्सीडेशन होगी, oxidative decarboxylation. Extra amount of energy थी, आपने क्या जोड़ दिया, कंपाउंड कोएंजाइम ए। तो बनने वाला था सक्सिनिक एसिड, बन गया सक्सिनिक, सक्सिनाइल कोए, क्योंकि टेम्पररी कोएंजाइम जोड़ दिया। तो मेरे पास जो कंपाउंड बना उसका नाम है सक्सिनाइल कोएंजाइम ए। ये चार कार्बन का है। एनसीईआरटी ने बोला है इसके बाद अब रीजनरेशन चलेगी, ये चार कार्बन का है। सक्सिनाइल कोए से हम क्या बनाएंगे, सक्सिनेट बनाएंगे। क्या बनाएंगे बेटा, सक्सिनेट। अब इस सक्सिनेट में हमने सिर्फ क्या किया, अब ध्यान से सोचो, मैंने कोएंजाइम ए हटाया। ये कब जोड़ा था, जब एक्स्ट्रा अमाउंट ऑफ एनर्जी थी। तो अब कोएंजाइम ए बाहर जा रहा है, उसका काम खत्म। तो उस एनर्जी से मैं जीडीपी से जीटीपी बना लूंगा और जीटीपी कन्वर्ट हो जाता है एटीपी में। ये एनसीईआरटी लिखती है। कपल का मतलब होता है, कपल कहती है एनसीईआरटी, कहती है कपल विद एटीपी सिंथेसिस, मतलब एटीपी जीटीपी की फॉस्फेट एटीपी को दे दी। कपल का मतलब ये हुआ कि इससे लिया उसको दे दिया, ठीक है, एटीपी बना दिया। तो सक्सिनेट से हमारे पास बन गया फ्यूमरेट। अब ये जो फ्यूमरेट है ये भी चार कार्बन है, अभी कोई CO2 नहीं निकलेगी क्योंकि जो भी CO2 आई थी, ये दो कार्बन आई थी, ये खत्म हो चुकी है यहां पर, ठीक है। फ्यूमरेट में मेरे पास बेटा एक प्रोडक्ट बनेगा जिसका नाम है NAD plus, sorry FAD से FADH2, है ना। यहां पर हमारे पास क्या बन रहा है, FAD से हमारे पास FADH2 बन रहा है। यहां तक समझ आ गई बेटा, FADH2 बन रहा है। अब जरा ये देखिए, फ्यूमरेट से हम मैलिक एसिड बनाते हैं। मैलिक एसिड बनाने के लिए फ्यूमरेट में पानी ऐड कर देते हैं, क्लियर, डबल बॉन्ड रहता होगा, HOH जुड़ जाता होगा। मैलिक एसिड से यहां पर ऑक्सीडेशन करेंगे और ऑक्सीडेशन जब हम कर रहे हैं तो मेरे पास NAD plus से क्या आ जाएगा, NADH। और अगर आप एंजाइम्स के नाम देखें, यहां से अगर मैं नाम लिखना चाह रहा हूं तो ये alpha ketoglutarate dehydrogenase fourth enzyme हो गया मेरे पास। फिफ्थ एंजाइम मैं यहां लिख सकता हूं काइनेज आ जाएगा, सक्सिनेट काइनेज। मैं सिर्फ काइनेज लिख रहा हूं ताकि आपको ये लॉजिक रहे हम क्या क्यों लिख रहे हैं, काइनेज इसके लिए लिख रहे हैं। फिफ्थ स्टेप, ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है जिसमें हमारे पास सिक्स स्टेप है, जिसका एंजाइम जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। यही मेम्ब्रेन बाउंड था, सक्सिनेट डीहाइड्रोजिनेज, ठीक। और यहां पर जो एंजाइम डीहाइड्रोजिनेज लिखा है भाई, ये वाली स्पेलिंग है डीहाइड्रोजिनेज, एन ए एस सी, है ना। यहां पर एंजाइम फ्यूमरेज है, पानी ऐड कर रहे हैं, that is seventh enzyme. And eighth enzyme is malate dehydrogenase, clear, malate dehydrogenase. तो टोटल एट एंजाइम हो गए। क्या क्या बना है इसमें, इस चीज को रिवाइज करते हैं। तीन एन ए डी एच बन गया, एक F A D H two बन गया और एक जी टी पी बन गया, है ना, एक जी टी पी बन गया। ये हमारे पास फाइनल चीज बनी है, क्लियर। फाइनल चीजें ये हमारे पास बन गई, क्लियर। ये चीज देख लो। अब यहां पर कितने सी ओ टू बने, यहां सी ओ टू बने हैं दो, एक यहां और एक यहां, ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन से। देखो क्या क्या याद करना है आपने। टोटल कितने रिएक्शन है, आठ। पहले स्टेप के रिएक्शन का नाम देखो कैसे, अच्छा याद करने का तरीका एक शॉर्ट फॉर्म जो हम कर सकते हैं, जो सब लोग बताते भी हैं, पर ये ना उनकी बनाई हुई है ना मेरी। कैन इंटेलिजेंट, कोई क्लेम करे ये बुकिश है। ओम करण, और जिस एज के टीचर पढ़ा रहे हैं ये उनके समय स्कूल में था। Om Karan solve some foreign mafia operation. अब ये क्या है, ये शॉर्ट फॉर्म तरीका। निमोनिक्स मैं पसंद नहीं करता क्योंकि निमोनिक्स जो है बेसिक अंडरस्टैंडिंग खत्म कर देते हैं। आप शॉर्ट में याद तो कर लेते हो पर आप समझने की कोशिश नहीं करते। आप में से बहुत सारे बच्चों को इन चीजों की हैबिट हो गई है, माइंड मैप दे दो सर जी, माइंड मैप से बहुत फायदा होगा, कुछ नहीं फायदा होगा। माइंड मैप तब काम आते हैं जब चीजें समझ आ रखी हो। एक्चुअल में क्या होता है, आप सक्सेस की स्टोरी जानना चाहते हो सबसे कि उसकी सक्सेस कैसे हुई सर वो बता दो, उसका टाइम टेबल दिलवा दो, एक सक्सेसफुल पर्सन के बारे में सारी स्टोरी बना दो। स्टोरीज बेटा खुद बनानी पड़ती है। स्टोरी का मतलब आप, आप किसी और की स्टोरी से इंस्पायर नहीं होंगे, जब आप सक्सेसफुल होंगे तो आपकी स्टोरी होगी। ये चीज ध्यान रखना। मैं कभी माइंड मैप को नहीं सपोर्ट करता, मैं शॉर्ट ट्रिक्स को सपोर्ट नहीं करता, क्योंकि ये चीजें आपको बेसिकली हैंडीकैप बनाती हैं अंडरस्टैंडिंग को लेकर। अगर आपने चीजें समझ ली हैं और सफिशिएंट रिवीजन दी है तो आपको माइंड मैप की क्या जरूरत है, आपको शॉर्ट फॉर्मूलेज की क्या जरूरत है। आप, आप चाहते हैं कि आप एमबीबीएस करना चाह रहे हैं बिना पढ़े, तो ऐसी स्ट्रेटेजी को मैं सपोर्ट नहीं करता। आप उस नॉलेज के साथ वहां जाइए उस मेडिकल कॉलेज में जहां आप वहां भी टॉप करें। ऐसे मत जाइए कि आपने सिर्फ शॉर्ट ट्रिक से कुछ कुछ पढ़ लिया और वहां जाके आपको फिर अजीब फील हो रहा है। क्लियर? क्योंकि एफर्ट जो डलना चाहिए, जैसे अगर आप कोई चीज बनाते हैं जिसमें मतलब बेसिकली क्या होता है, टेस्ट के लिए बनाते हैं, जितना चीनी डालेंगे उतना ही मीठा होगा बेटा। आप किसी को देखकर कॉपी मत करिए, आप सिर्फ प्रॉपर पढ़ाई करिए। सबके पढ़ने के तरीके अलग होते हैं, सबके पढ़ने के मेथड अलग होते हैं। जब वो सक्सेसफुल हो जाते हैं तब वो मेथड सक्सेसफुल माना जाता है, और वो उसका मेथड था। आपका क्या होगा, आप बस मिस्टेक पूछ लीजिए क्या की थी, ये मत पूछिए उससे कि आपने क्या किया, आप ये मतलब क्या करके सक्सेसफुल हुए, उससे ये पूछ लीजिए भाई ये नहीं करना चाहिए वो बता दो आप मुझे। जैसे आप में आपको कोई नहीं बोलेगा ये कि ऐसे वो पूछो कि भाई क्या एनसीईआरटी पढ़ते थे। इनकेस कई बार क्या होता है बहुत सुपरफिशियल क्वेश्चन आ जाता है, कम पढ़ने वालों का भी हो जाता है, तो वो कहते हैं यार एनसीईआरटी पढ़ने की जरूरत नहीं थी। लेकिन अगर डीप क्वेश्चन आ गया 2016 NEET सेकंड की तरह या 2015 NEET सेकंड की तरह, फिर ऐसे घूमते हैं वो बच्चे। ठीक है, तो बेटा हमारा एक्सपीरियंस ये कहता है, या हम भी हमने भी इतने फेलियर देखे हैं, फेल हो होकर हमने, मतलब मैं खुद डॉक्टर नहीं हूं लेकिन डॉक्टर बना रहा हूं, जो डॉक्टर है वो सक्सेसफुल डॉक्टर बना ये जरूरी नहीं है। ठीक है, बिल्कुल बेटा ये फैक्ट है हमारा, हमने जो सीखा है वो आपको सिखा रहे हैं, तो सीखा हमने अपने एक्सपीरियंस से है। तो पर एक सिंगल सक्सेस का एक्सपीरियंस कैसे काम आ जाता है? जैसे मान लो एक, एक मेडिकल कॉलेज में अचानक से बच्चा पहुंच गया, आप उससे सारी चीजें पूछ लो, उसने कुछ अच्छा किया, सारा उसे भी नहीं आता। ऐसा थोड़ी है वो अचानक से टीच करने लगे उसको सब आ जाएगा, वो परफेक्ट नहीं है बेटा, वो अपनी आपको शेयर कर सकता है एक्सपीरियंस, पर पढ़ना आपको पड़ेगा। मैं अभी भी सपोर्ट करता हूं, आपको एफर्ट करना पड़ेगा। मैं कभी भी शॉर्ट ट्रिक्स को सपोर्ट नहीं करता। चलो बात करते हैं। कैन इंटेलिजेंट, कैन में आएगा सिट्रेट, इंटेलिजेंट मतलब आइसोसिट्रेट, ऐसे याद कर सकते हो अगर मन करे तो। Oxalosuccinate, alpha ketoglutarate, succinyl CoA, succinate, fumarate, malate, oxaloacetic acid. अब कहां पर क्या क्या बना था याद करने की कोशिश करो। यहां तो कुछ भी नहीं बना था, यहां एनएडीएच बना था। यहां हमने इसके बीच में हमने एसिटाइल कोए जोड़ा था, ये याद कर लो। तो कैन इंटेलिजेंट ओम करण, करण के बीच में CO2 गया था और एनएडीएच भी बना था। यहां पर, अच्छा नहीं, यहां पर आएगा वो, एक मिनट रुकते हैं, सिर्फ CO2 गया था, है ना। यहां पर एनएडीएच बना था और क्या गया था, CO2 गया था। इस वाले स्टेप में जीटीपी बना था, इस वाले स्टेप में FADH2 बना था, याद तो करने पड़ेंगे ना आपको। इस वाले में पानी डाला था हमने और इस वाले में एनएडीएच बना था। ठीक है, क्लियर। अब मैं इस पर बेस्ड मान लो आपसे क्वेश्चन पूछूं तो क्वेश्चन में क्या पूछूंगा? सबसे पहले आपसे मैं क्वेश्चन पूछ रहा हूं, फर्स्ट एंजाइम, तो आपसे अगर मैं फर्स्ट एंजाइम पूछूं उसका नाम एनसीईआरटी ने लिखा है तो आना चाहिए सिट्रेट सिंथेस, ये पहला एंजाइम है आपका। सेकंड क्वेश्चन मैं आपसे पूछूंगा, ये फर्स्ट है, फर्स्ट एंजाइम। सेकंड क्वेश्चन में आपसे फर्स्ट हो गया सिट्रेट सिंथेस, फर्स्ट एंजाइम हो गया। सेकंड क्वेश्चन में आपसे पूछूंगा बेटा, फर्स्ट एंजाइम तो ये हो गया सिट्रेट सिंथेस, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन में आपसे यहां पर ये पूछ रहा हूं, ध्यान से सुनेंगे, ये तो फर्स्ट हो गया। सेकंड क्वेश्चन मैं पूछ रहा हूं टोटल नंबर ऑफ एनएडीएच बताओ। तो टोटल नंबर ऑफ एनएडीएच कितने बने हमारे पास, एफएडीएच2 बताओ और एटीपी बताओ। तो ये कितने बने टोटल, ये तो हमारे पास बोलेंगे तीन, ये तीन बने, ये बने दो, और ये मेरे पास एक बना। ये जो है बेटा मेरे पास डायरेक्ट एटीपी है, इसे हम कहते हैं डायरेक्ट एटीपी। डायरेक्ट एटीपी का नाम है एसएलपी, सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोराइलेशन। ये हमने बार बार आपको बताया है कि substrate level phosphorylation direct ATP है, क्योंकि हमारे पास ये जो है एनएडीएच और एफएडीएच2 है, ये जाकर हमारे पास ईटीएस में एटीपी बनाएगा। तो इससे एक एनएडीएच से कितने बनेंगे, तीन एटीपी। तो एक एनएडीएच तीन एटीपी बनाता है, तो टोटल नौ एटीपी हो गए, थ्री इंटू थ्री। एक एनएडीएच तीन एटीपी बनाता है, एक एफएडीएच2 दो एटीपी, यहाँ एक बना था, सॉरी ये एक बना है, एक एफएडीएच2 दो एटीपी बनाता है, तो दो एटीपी ये हो गए। पर ये एटीपी जो है ये कहां बनेंगे, ये बनेंगे ईटीएस में, इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम में, और ये डायरेक्ट एटीपी है। इसका क्वेश्चन NEET 2020 में आया, तो NEET 2020 में पूछा आपसे कि मुझे ये बताओ नंबर ऑफ डायरेक्ट एटीपी जिसका नाम सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोराइलेशन है, उसका नाम बता दो कितने बनेंगे। Kreb Cycle में हम कहेंगे एक बनेगा, ठीक है। इसके अलावा आपसे क्या पूछेगा, आपसे ये पूछता सकता है कि नंबर ऑफ ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन, तो नंबर ऑफ ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन बता दो, किसमें, Kreb Cycle में कितनी बार ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन होगी। एक तो हुई थी अल्फा कीटोग्लूटेट बनते वक्त और एक उससे पहले, तो दो होंगी क्योंकि दो CO2 बनती है। यहां तक समझ आ रहा है, दो CO2 बनती है। कितने डिहाइड्रोजिनेज हैं, चार, malate dehydrogenase, succinate dehydrogenase, isocitrate dehydrogenase, alpha ketoglutarate dehydrogenase. दो के केस में CO2 निकल रहा है, दो में नहीं निकल रहा, ये चीज समझेंगे। दूसरा हमने क्या करना है बेटा, इसमें ट्राई कार्बोक्सिलिक एसिड कौन है जिसमें तीन सीओएच ग्रुप है, तीन है बेटा ऐसे, तीन कौन कौन, ये तीनों, आइसोसिट्रेट, सिट्रेट और ऑक्जेलोसक्सिनेट। देख रहे हो ये सारे छह कार्बन होंगे क्योंकि पहली बार CO2 यहां से निकली है। तो इस तरह के क्वेश्चंस को डील करना आपने अब, ठीक है। अगर आप, अगर मैं आपको प्रॉपरली, अ, एटीपी के बारे में समझाऊं कि क्या एग्जैक्टली हुआ है, तो एक बैलेंस शीट अब बा-, बात कर सकते हैं, क्योंकि हम, हम CO2 बना चुके हैं। देखो हमने क्या पढ़ा है, हमने पढ़ा ग्लूकोज, ग्लूकोज से पाइरुवेट।
पाइरुवेट के कितने मॉल, तीन कार्बन है ना, इसके कितने मॉलिक्यूल? दो। इसमें मेरे पास बना है दो एटीपी, जो डायरेक्ट एटीपी है। डायरेक्ट एटीपी के लिए क्या वर्ड यूज करते हो भाई? SLP, substrate level phosphorylation, direct ATP, ठीक है। और हमारे पास दो एनएडीएच बने हैं, तो दो एनएडीएच से सिक्स एटीपी आएगा और वो आएगा माइटोकॉन्ड्रिया में, उसे हम कहते हैं ओपी। ओपी का मतलब होता है ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन। ये एनएडीएच से एटीपी बनती है, एटीपी बनने को कहते हैं फॉस्फोराइलेशन। और अपने फोटोसिंथेसिस वाले लेक्चर को फिर से देखना, जो मैं कहने केमियोस्मोटिक पढ़ाया था, लेक्चर देखना पड़ता है बेटा, ऐसे नहीं, केमियोस्मोटिक पढ़ाया था फोटोसिंथेसिस वाला लेक्चर, वहां मैंने बताया था एक ओपी भी होता है कुछ माइटोकॉन्ड्रिया में। अब पाइरुवेट से हमने लिंक रिएक्शन पढ़ा, क्या बनाया? एसिटाइल कोए बनाया। एक CO2 गया पर दो बने एसिटाइल कोए, तो दो CO2, तो यहां पर भी फिर मेरे पास दो एनएडीएच हो जाएंगे, बनेगा एक पर साइकिल दो से मल्टीप्लाई हो गई ना, तो दो एनएडीएच। यहां कितने एटीपी हो गए? सिक्स। ये कितने हो गए टोटल? एट। ग्लाइकोलिसिस के एट हो गए, दो डायरेक्ट और आठ बनेंगे माइटोकॉन्ड्रिया में जाके एनएडीएच से, ये हो गए सिक्स एटीपी। ये भी क्या है? ओपी, माइटोकॉन्ड्रिया में बनेंगे। एक एसिटाइल कोए से Kreb Cycle करा देते हैं, तो Kreb Cycle में हमारे पास क्या बना? ध्यान से सुने बेटा, Kreb Cycle में हमारे पास क्या बना है, ध्यान से देखें। Kreb Cycle में हमारे पास, इस चीज को समझो, Kreb Cycle जो है हमारे पास उसमें क्या बना? उसमें दो CO2 निकल गई, उसके अलावा तीन एनएडीएच बने और एक FADH2 बना और एक डायरेक्ट एटीपी था, ठीक है। तो इससे मेरे पास नौ एटीपी हो गए, तीन से मल्टीप्लाई किया, इसको दो से किया क्योंकि ये ईटीएस में बनेंगे, और ये एक एटीपी हो गया, टोटल हो गए मेरे पास बारह एटीपी। और ये एक Kreb Cycle का सिंगल का है, पर मेरे पास ये कितने एसिटाइल कोए हैं? दो, तो ये Kreb Cycle दो बार घूमेगी, कितने हो गए? 24 एटीपी। ऐड करो 24, 6 और 8 को, आ गया आपके पास 38। आप देख लो, मैं रिपीट कर देता हूं। ग्लाइकोलिसिस में दो एटीपी डायरेक्ट और दो एनएडीएच, दो एनएडीएच से 6 एटीपी पर बनेंगे ओपी से माइटोकॉन्ड्रिया में जाके। फिर पाइरुवेट से एसिटाइल कोए, ठीक, क्लियर, दो एनएडीएच, कितने एटीपी? 6, ठीक है, बनेंगे माइटोकॉन्ड्रिया में ईटीएस में। फिर एक एसिटाइल कोए से Kreb Cycle हुई, तीन एनएडीएच, एक एफएडीएच टू, ग्यारह, ये ग्यारह ये एटीपी ओपी है बेटा, और एक डायरेक्ट एटीपी एसएलपी। लेकिन ये साइकिल दो बार क्यों घूमेगी? क्योंकि एक पाइरुवेट से एक एसिटाइल को एक बार Kreb Cycle, दो बार क्यों घूमेगी? दो एसिटाइल कोए था, तो इसको 24 कर दिया, तो 24 प्लस 6 प्लस 8, इसे हम कहते हैं 38 एटीपी। हम ऐसे कैलकुलेट करते हैं, लेकिन कुछ में हम लिखते हैं 36 टू 38। 36 किस में होता है हमारे पास, 36 कहाँ होता है बेटा, हम लोग लिखते हैं कि जो हमारे पास, हाँ हमारे पास न्यूरॉन्स हैं, ठीक है, उनमें और मसल में, ठीक है, हम लोग लिखते हैं 36 और 38 लिखते हैं एच एल के में, हार्ट लीवर किडनी, वहां पे 38 एटीपी बनते हैं। क्लियर? होता क्या है, ये जो एनएडीएच है इसको माइटोकॉन्ड्रिया में ले जाना पड़ता है, वहां पे खर्चा हो जाता है, ठीक है, उन सेल्स में खर्चा हो जाता है ले जाने का, तो वो दो एटीपी वहां खर्च हो जाते हैं। तो हम 36 से 38 एटीपी लिखते हैं, उसे हम कहते हैं एक शटल सिस्टम होता है, ठीक है। तो हम बेटा अब डिस्कस कर चुके हैं और हम अब एक एग्जैक्टली रेडी है ईटीएस पढ़ने के लिए, है ना, कि ईटीएस होता क्या है, इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम क्या होता है। मैं आपसे दो क्वेश्चंस पूछ रहा हूं, मुझे ध्यान से बताना, मैं ये जानना चाह रहा हूं आपसे, ठीक है, बैलेंस शीट हमने पढ़ ली, मैं ये जानना चाह रहा हूं आपसे, ये क्वेश्चंस मुझे बताना कि number of ATP, number of ATP कितने बनेंगे एक पाइरुवेट से, आपने मुझे ये बताना है, ठीक है, एक पाइरुवेट से कितने बनेंगे अगर मुझे निकालना हो। दूसरा, number of ATP from SLP substrate level से बाई एक ग्लूकोज, एक ग्लूकोज से एसएलपी से कितने बनेंगे ये बताना है आपने, ठीक है। दूसरा, मुझे एक ग्लूकोज से टोटल एनएडीएच बता दो, ये आपका होमवर्क है, टोटल एनएडीएच एक ग्लूकोज, ये तीन चीजें बतानी है, वन टू थ्री आप आंसर करके बता सकते हो, आपकी मर्जी, पर मैं फिर रिपीट करता हूं, बेसिक पढ़ो, बेसिक के बिना नहीं होगा। ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन, कंडेंसेशन वाली बात याद रखना, सक्सिनाइल कोए से एनसीईआरटी ने पाइरुवेट से तीन सीओ टू दिखाया है, तो देख लेना, क्योंकि एसिटाइल कोए से दो बनेंगे तो पाइरुवेट से तीन बनेंगे, ठीक है। अब हम पढ़ेंगे बेटा ईटीएस नेक्स्ट लेक्चर में, क्योंकि मेरे को बैकग्राउंड तैयार करना था, ईटीएस के लिए तैयार है, उसमें हम लास्ट में जाके वो पढ़ेंगे ईटीएस। ईटीएस के साथ हम पढ़ लेंगे आपकी फर्मेंटेशन और चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा नेक्स्ट लेक्चर में, ठीक है। वहां बात करते हैं, क्योंकि लास्ट में जाके ईटीएस इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक है, लास्ट में अगर डिस्कस करेंगे तो आपको थोड़ा सा याद रखने में मुश्किल होगी। अच्छा, जिनको ईटीएस मेरे से समझना है, एनसीईआरटी लेकर बैठना लेक्चर के साथ, क्योंकि जो डायग्राम चेंज किया एनसीईआरटी ने वो थोड़ा सा मतलब उतना अच्छा समझ नहीं आएगा आपको। जो पुराने वाला डायग्राम था मैं आपको शो करूंगा, वो आपने रखना है, ठीक है। और एनसीईआरटी लेकर बैठना, लेक्चर समझ आएगा, क्लियर, लाइनें समझ आएंगी, लाइनें दिखनी चाहिए ना, वो लाइनें हम देखेंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं और प्रॉपरली बेटा एनसीईआरटी पढ़ते रहेंगे, और अगर एफर्ट करेंगे तो मंजिल के पास होंगे। Thank you.
पढ़ाई करते रहें, ऑल द वेरी बेस्ट।